Hello everyone, so, अईले हामी class 9 को commission chapter गरी रहाई साँ रा exercise 3 को question बा 1 देखी question बा 13 समा हामी ले करेगो थिम रा आजा हामी question बा 1 from solve गरना गरी रहाई साँ So, question बा 1 मा ही न सकें सा From each of the flowing condition, find the commission amount and net price after commission हामी ले के निकालनो परने, के final गरनो परने commission amount final गरनो परने सा and net price after commission, commission बाहे को price निकालनो परने सा So, look at here, question number 1 A यह A, B, C, D, सिमिलर सा, मोँ दुइटर, कुने दुइटर गरना सा, चाहां सो या हाँ वांदी Question number 1 A मा ही न सकें सा description मा हाँस सा, selling price 1,25 lakhs commission rate 3% About the selling price , तो howse को price के सा 1,25 lakhs बाहे, कुने agent ले तो हाँसला सेल गरदा खेरे उसले हामी चेंगह १ूंपरो Commission दीनु परे, कोमिशन, कुदी percent दीनुपरने हूंसा, 3%, बाहे की बाहे को price सापॉस फिर एक बुझनो उला हाउस को प्राईस को गार को प्राईस कती रहे हो अचा वन करोड़ 25 लाइक रुपीस बिशनला आयो को गार सा सेलिंग प्राईस त्यो घर कती मा बिक्सा कती मा सेल उन्चा 1.25 Lakhs .... तरहा, अब होस ओनर ले घर धनी ले अब मैसे खोश देना, किसले कींसा तो खोश देना? क्ये गर सो ले? एजेंट हायर गर सा, एजेंट हों सा, एजेंट ले अब त्यो घर सेल गरे बापत, 3% के गर सा, कमीशन लें सा, अब घर को प्राइस तो एती सा, 3% कमीशन काया जान सा, एजेंट सा जान सा, सो रिमेनिंग एमांट जुन हों सा, तो हाउस ओनर ले, जसको घर थी हो, उस ले पाउं सा, ओके, हो बुझन भाया वोलाई सेले, यानि रे सेलिंग प्राइस यानि ले लिखने पहले, सेलिंग प्राइस इस एक्वल टू रुपीज 1 करोर 25 लाक्स, ओके, कमीशन रेट, कमीशन पर्सेंट और कमीशन रेट, रेट अफ कमीशन पर्सेंट जे लिखदा पने हों सा, 3 पर्सेंट, हमिला कमीशन अमांट निकालनो पढ़ने सा, रख प्राइस आफ्टर कमीशन निकालनो पढ़ने सा, सो लेट्स फाइन आफ कमीशन अमांट, कमीशन अमांट को फर्म परेशन प्रसें प्रसे झालिग एक टोलिक्र मट चांप टृ से खी टुस्ट सेलीज़ाई पर सेलीज़ज़ पर न לא कर अ झालिnin ज सफुंग पर टुनाप्ष टू टृ ल सेलीज प्रसे न करो लूरे टू एक टू बान्सों बूरो प्रसें बाश्तेव झालिज है.. 375,000, 375,000, 375,000, 375,000, 1, 2, 3, it means 3,75,000, just commission मात्र दिनु पढ़ने को सा एजंट लाइ, हमले commission amount निकालनु पढ़ने हुं सा, commission amount हमले निकाले सा किम, रा net price after commission, रा price निकालनु पढ़ने, commission पच्छी को price, so we can write here, net price after commission, after commission, is equal to selling price, selling price तो house को price कदी सत्यो, minus commission amount, यो दूटा सप्ट्राइगर दा किया हुं सा, net price after commission, so price कदी सा, 1 crore 25 lakhs, okay, minus commission amount, 3 lakhs 75 thousand, okay, तो घर सिल भाइ, बापत, एजंट ले 3 lakhs 75 thousand पाउसा, यो रा रमेनिंग, landowner ले कादी पाउसा, यो, net price after commission, बाने को, landowner ले पाउने राखम, so 3, 1 crore 21 lakhs 25 thousand, 25, 25, 25 बाउसा, ok, so 1 crore 21 lakhs 25 thousand, को सले पाउसा हैं? landowner और हाउस अने ले, यो योप यो यो अने राखम, ले वोग काउसा, यो अने ले, आखम ले, मोड़के ले, B, कोशन गर B मा कोशन या एना सकें सा B मा सा लैंड, लैंड को पाइस का दिसा, 90,000 रा कमिशन रेट का दिसा, 5%, 90,000, 5% So, what is the price of land? 90,000 So, we can write here, Selling Price Selling Price is equal to Rs. 90,000,000 Selling Price of Land is equal to Rs. 90,000,000 Commission percent, 5% रेखो सा, rate of commission लेखा पनी बाया Commission rate लेखा पनी हुन सा, commission percent लेखा पनी बाया 5% सा, सुरू मा हम के गरने, commission amount निकरने So, we can write here, commission amount Commission amount को formula के हुन सा Commission percent of Selling Price Okay, commission percent, commission percent को दिसा, 5 So, we can write 5 divided by 100 into Selling Price Selling Price को दिसा, 90,00,000 Now, calculate When you calculate, we get here 4,50,000, let's calculate once 20,20,00, cancel 5,90,45, so write down here, 45 1, 2, 3, 4, 0 1, 2, 3, 4, 0 Okay, 4,50,000, so commission amount को दिया को सा, 4,50,000 Now, हमिला, के निकालनों पढ़ने, net price after commission So, we can write here, net price after commission Net price after commission को formula के हुन सा Selling price minus commission amount Commission agent लाई दिसा के पशी, कोदी पशी सा Remaining उन सा, तिसला हमिला, net price बन सा Net price after commission So, selling price को दिसा, land को selling price, 90,000, 90,00,00,000 सा, रा, commission amount, agent लाई दिनू पढ़ने Seligore Bapath, 4,50,000,00,000 Okay, when you subtract, we get here, 8,85,50,000 Okay, 85,50,000,00, इस net price after commission Hope you understand, this question number A and B C और D को प्लीज एक पर लेनु ओला यो दुटा को एंसर प्लीज कमेंट गरनु ओला 1C एंसर कमेंट गरनु ओला 1D एंसर कमेंट गरनु ओला Okay, you can take a screenshot now We will do question number 2 Question number 2 मा हिटना सागें से यानिरी Bikram is a salesman works on commission at a store Bikram योडा salesman सा रा काया काम गर सा योडा store मा Store हरूमा के हूंसा, supermarket हरूमा, hypermarket हरूमा के हूंसा तपे को salary योटा fix हूंसा और तपे ज़ती sell गरनु ओला तो देती ने के हूंसा Commission amount आऊंसा Commission मा बद जस्ता हूँआ, तपे ले 2 प्रोडक्स sell गरनु ओला ने, 2 प्रोडक्स को commission आया सब्सक्राइब दस ओडा प्रोडक आ सेल गुरुवाए ने 10 ओडवा प्रोडक को कमिशन आएं इत मींस जती धेर उड़ा प्रोडक्स रियाने को कमीशन आए जती ही धाये स्लेकोक्षण में को कमीशन आ हो कमिशन देरे आउना लाए के गणनों परो, देरे सेल गणनों परो, योची आवा नेपाल मा साई ना, बाइना देश वरो माचे, छा, सालेरी प्लस कमिशन, ओके, नंबर टू, ए मा हेड असता, या कोशन लिख्की बनेगा सा वने, Bikram is a salesman who works on a commission at a store, he gets commission of 8% on each sale, योटा product each sale करे वने, योटा product sale करदा खेरी कादी percent commission आउसा, 8% commission आउसा, number one, find the commission on the sales, which amount, 2 rupees, 12,000, अबा 12,000, कुने product को price 12,000 सा वने, Bikram rate कादी पाउसा, 8% of 12,000, commission कादी पाउसा, उल्ले तो commission 8% पाउसा, commission rate कादी सा, 8%, उल्ले कादी को sale गरेगो सा, 12,000 को sale गरेगो सा, मने पजे commission amount कादी हो, मने पची यो की हो, selling, sales amount, so we can write here, sales amount is equal to rupees 12,000, rate of commission or commission percent, जे लेगदा पाणी होंसा, commission rate जे लेगदा पाणी बहुए याने रे, commission rate is equal to 8%, है मेले question लेखे बाने कादी सा, find the commission बाने कादी सा, commission amount निखालने पाणने बाने कादी सा, so we can find out commission amount, commission amount is equal to commission percent of sales amount, commission rate of sales amount, जे लेगदा पाणी होंसा, commission percent of sales amount, commission percent बननो, commission rate बननो, याट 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 या, commission percent of sales amount, commission percent, commission percent बनने का, 8%, so 8 divided by 100 into sales amount, 12,000, so write down here, 12,000, 2020, cancel, is equal to rupees, 816, 6, 819, 0, so कदी आयो commission 960 rupees, अब 12,000 को sell गरेको सावने, उसको commission amount कदी बाए 960 rupees, number two, वीडियो बुजदे उनना सावने, प्लीज लाइक गर्नो होला, तब कदी देखे कंजूसी गर्नो होना सा, लाइक गर्ना मा के, लाइक गर्ना थावला, पुषा बनी तिननो पारे ना, लाइक राइक राइक प्लीज गर्नो होला, लाइक एंड शेर विद याओ फ्रेंज, number two, question number two मा नेट असा, question number two मा question लेक के बनेगा सा, if Bikram's sales increase to rupees 50,000, अब इन sales के बागो सा, increase बागो सा, कदी मा 15,000 मा, how much commission will he earn at the same rate, same rate मा, rate कदी सा, 8% सा, same rate मा चे उले कदी commission कमा उसा, तो हाँ मिला find out गनो पर ने सा, अब sales amount याने रिखे बागो सा, increase बागो सा, so we can write here, sales amount, sales amount is equal to rupees 15,000, sales amount is equal to 15,000, the commission rate same सा, so we can write here, commission rate is equal to 8%, now we have to find out commission amount, ओले commission कदी पाउं सा, 15,000 बराबर को sales गर्दा खेरी, commission amount is equal to, what is the formula, commission percent of sales amount, commission percent, commission कदी सा, 8% थे बारा हमें के लिखने, 8 divided by 100 into sales amount, sales amount कदी सा, 15,000, so write down here, 15,000, now calculate, 2,0, 2,0, cancel, 5,8s are 40, 10 here, 5,8s are 40, remaining 4, 8,8 plus 4, 12, so 1200 rupees, commission amount को दी आये, 1200 rupees, hope you understand, this question number 2, now, look at question number B, question number B मा question हैना साखें सा, या निरी, Anjali is a sales consultant, okay, working on commissions at a boutique, she earns a commission of 9% on her sales, Anjali चे बाटे बाटे में काम गर्दो रहा सा, okay, उचे के हो, sales consultant हो, यवड़ा sales consultant में काम गर्दो रहा सा, and she will earn how much percent commission, 9%, number 1, calculate the commission amount Anjali earns on a sales of 2,50,000, अब 2,50,000 को सेल गर्दा खे लिए, Anjali ले कती commission amount पाऊसा, कती देरे होंसा, 9%, तो बनी 2,50,000 को सेल गरे बापाट, यवड़ा salary तो fix चादे सा, प्लस commission amount, मौले बनी, यो teaching job छोले रहा, sales पो बनी, sales boy पो बनी पाणने पाणने लागया, कौस तो होंसा, प्लीज कमेंट गर्ना होला, sales boy बनी, commission पाणने होंसा, so you can see here, question number 1 मा, total sales बाप होसा, sales amount कती सा, sales price और sales amount, जे लेगदा पाणी होंसा, sales price, और sales amount, जे लेगदा पाणी बाई, is equal to 2,50,000, sales amount is equal to this, and here commission percent, commission percent is equal to 9%, है मिले, question लेख के बनी कसा निगालना, calculate the commission amount, commission amount निगालना हो बनी कसा, so we can write here, commission amount is equal to commission percent of sales amount, sales amount, okay, commission percent, commission percent कती सा 9%, so 9 divided बा 100 into sales amount, 2,50,000, अब इस लेख के गरने, calculate करने, 2,50,000, okay, 2,0, 2,0, cancel, and 9 into 25,000 गरने, 2,5 into 9 गर्दा खेरी कती होंसा, 2,25 होंसा, 22,500, 22,000, 22,000, 22,000, 22,500, just as a commission, and income, यो चे total income होंसा, commission मात रहो, रा salary होंसा, salary रा commission, अब आद गर्दा के रिए, उसको total income होंसा, इस पजे फिर हें नोहला, No. 2 मा, if, अजली, sales rises to 2,80,000, अब शेल राइस भागो सा, okay, so, spoiler, sales 2,50,000 गर्दा गर्दा हो, अब शेल कर्दा को भागो सा, 2,80,000, what will be the commission at the same rate, commission गर्दा होंसा, तुनिकान पढ़ने, same same process of sales amount sales amount is equal to rupees 2,80,000 2,80,000 sales amount 2,80,000 commission percent commission percent is equal to 9 percent commission amount निकालनो पढ़ने सा so we can write here commission amount is equal to commission percent of sales amount sales amount commission percent commission percent 9 saa so 9 divided by 100 into sales amount sales amount का दिसा 2,80,000 इसले काल्कुले रूपीस का दिसा let's calculate and we get here 25,200 872 27 99 10 11 12 13 14 15 16 once calculate going to 8 to 8 into 9 25,200 as a commission amount hope you understand today's video question number one there to my regarding our next video my question number three the here on isa your exercise like the mess on open isa and there is a lama sign up they five six a maula and then next video I meet three to four gonna saw video one for any please like anola new and so when I please subscribe and please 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 like and share this video thanks watching till last